हाय एवरीवन, आइए आज के इस वीडियो में हम Ancient History of India, Bharat के प्राचीन इतिहास से रिलेटेड थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बेनिफिशियल होने वाला है। ठीक है, ये आपका पार्ट ट्वेंटी फोर है। ठीक है, इससे पहले वाले सारे प्रीवियस पार्ट का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है जी आपका? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया हुआ है गदर पार्टी का मुख्यालय, यानी कि गदर पार्टी का मुख्यालय हेडक्वार्टर, जिसे सचिवालय भी आप कहते हो। ओके, तो ये कहाँ है? ठीक है, ओके, ये कहाँ है ये आपको बताना है। तो ये सैन फ्रांसिस्को में, ठीक है, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ था जी? तो आप बोलोगे सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी का मुख्यालय था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, किसने घोषित किया, किसने घोषित किया स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा? ये नारा किसने दिया था? तो स्वराज मेरा जन्म जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। ठीक है, ये नारा इन्होंने ही दिया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा बंगाल का विभाजन यानी कि बंग भंग कब रद्द किया गया? तो अंग्रेजों द्वारा बंगाल का विभाजन उन्नीस सौ ग्यारह में बंग, बंग भंग किया गया, यानी कि रद्द किया गया विभाजन को। ठीक है, नेक्स्ट, निष्क्रिय प्रतिरोध सिद्धांत का प्रथम प्रवर्तक कौन था? तो निष्क्रिय प्रतिरोध सिद्धांत का प्रथम प्रवर्तक थे अरविंद घोष। कौन थे जी? तो अरविंद घोष थे। ठीक है, नेक्स्ट, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे जी? तो आर्य समाज के संस्थापक थे स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज के कौन थे? संस्थापक थे। ठीक है, नेक्स्ट, प्रसिद्ध कविता सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है, है ना, इसे शॉर्टकट में इतना ही लिखा गया है। ठीक है, ये किसने लिखा था? तो ये बिस्मिल अजीमाबादी ने लिखा था। बिस्मिल अजीमाबादी ने ये, ये जो है इन्होंने ही ये जो है पंक्ति लिखे थे। ठीक है, चलिए, केसरी क्या था जी बताइए, केसरी क्या था? तो एक मराठी समाचार पत्र का नाम था केसरी। ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। ठीक है, बाल गंगाधर तिलक किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे बताइए? बाल गंगाधर तिलक अपना राजनीतिक गुरु दादा भाई नौरोजी को मानते थे। दादा भाई नौरोजी को बाल गंगाधर तिलक अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। ठीक है, जिस तरह महात्मा गांधी जो है गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु मानते हैं महात्मा गांधी, इसी तरह बाल गंगाधर तिलक जो है दादा भाई नौरोजी को अपना राजनीतिक गुरु मानते हैं। ठीक है, ओके, यानी कि उसको फॉलो करते हैं उसके नियम को। ठीक है, नेक्स्ट, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छह में। कब हुई थी जी? उन्नीस सौ छह में। ठीक है, अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किए थे सर सैयद अहमद खान ने। किसने किए थे जी? तो आप बोलोगे सर सैयद अहमद खान ने किए थे। ठीक है, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसने किए थे, किसने की थी? तो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किए थे आगा खान ने। किसने किए थे जी? तो आगा खान ने किए थे, ठीक है। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो दयानंद सरस्वती ने दिया। वेदों की ओर लौटो का नारा दयानंद सरस्वती ने दिया था, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक कौन था? तो अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक थे सर, सर सैयद अहमद खान। सर सैयद अहमद खान जो थे ये अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक थे, ठीक है। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किए थे गोपाल कृष्ण गोखले ने। किसने किए थे जी? तो आप बोलोगे गोपाल कृष्ण गोखले ने, ठीक है। नेक्स्ट, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किए थे मदन मोहन मालवीय ने। किसने किए थे जी? तो आप बोलोगे मदन मोहन मालवीय ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयबजी। कौन थे जी? तो आप बोलोगे बदरुद्दीन तैयबजी थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारदौली सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो बारदौली सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किए थे सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, ठीक है। बारदौली सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो आप बोलोगे सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किए थे, ठीक है। नेक्स्ट, भारतीय पुनर्जागरण का जनक किसे माना जाता है? भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है राजा राम मोहन रॉय को। किसे माना जाता है? तो राजा राम मोहन रॉय को भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना जाता है, ठीक है। जिस समय दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी बनी उस समय वायसराय का क्या नाम था? उस समय वायसराय कौन था? तो लॉर्ड हार्डिंग के शासनकाल में जो है भारत की राजधानी दिल्ली बनी। पहले कोलकाता थी, उसके बाद दिल्ली बनी, ठीक है। ये 1911 से 12 के बीच में बनी थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के सैन्य विद्रोह के समय गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल का क्या नाम था? लॉर्ड कैनिंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। भारतीय, भारतीय उपद्रव का पिता किन्हें कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को। भारतीय उपद्रव का पिता किसे कहा जाता है? तो आप बोलोगे बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है, ठीक है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना किए थे स्वामी विवेकानंद ने, स्वामी विवेकानंद ने, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक द्वारा कौन सा अखबार शुरू किया गया था? तो बाल गंगाधर तिलक द्वारा जो है केसरी अखबार, केसरी नाम का अखबार जो है न्यूज़पेपर शुरू किया गया था, ओके। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष का नाम था एनी बेसेंट। वो कौन थी? एनी बेसेंट थी, ठीक है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी जी? राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1825 ईस्वी को हुई थी। किसने किया था? ए ओ ह्यूम, ए ओ ह्यूम नामक व्यक्ति ने किया था, ठीक है जी। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो ये मुंबई शहर में आयोजित किया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन, ठीक है। सत्य शोधक सभा के संस्थापक महाराष्ट्र में कौन थे? तो सत्य शोधक सभा के संस्थापक महाराष्ट्र में थे ज्योतिबा फुले। कौन थे जी? तो आप बोलोगे ज्योतिबा फुले, ठीक है।
चिटगांव शस्त्रागार पर धावा किसके नेतृत्व में बोला गया? तो चिटगांव शस्त्रागार पर धावा ये जो है सूर्य सेन के नेतृत्व में बोला गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? तो भारत का बिस्मार्क कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को। सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क के नाम से जाना जाता है, ठीक है। स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक थे सी राजगोपालचारी। ओके, सी राजगोपालचारी थे, ठीक है। Option number D correct answer हो जाएगा, ठीक है। ओके, चलिए इस तरह मैंने Ancient History of India से रिलेटेड थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने देखे हैं, ठीक है। So thank you, like share and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.